प्रदेश में ग्रुप सी की 40 से पचास हजार वैकेंसीज के लिए UPSSSSC PET का एग्जाम NOTIFICATION जारी हो चुका है। साथियों, आपको न सिर्फ पीईटी की तैयारी करनी है, बल्कि पीईटी को ध्यान में रखकर आपको मुख्य परीक्षा के लिए भी तैयार होना है। इसलिए हम लेकर आए हैं संजीवनी बैच, जिसमें मैं पढ़ाऊंगा हिंदी।
मैं अमन अर्जुन सिन्हा, जहां आप मेरे साथ विश्व एवं भारत की भूगोल के संदर्भ में सभी कंसेप्ट बेस्ड क्लासेस को एंजॉय करेंगे।
हेलो दोस्तों, मैं पुनीत सांगवान आपके लिए लेके आ रहा हूँ मैथ्स की कुछ बेहतरीन क्लासेस बेहतरीन कॉन्सेप्ट्स के साथ।
आप सभी लोग मेरे साथ इतिहास रचने के लिए इतिहास विषय के साथ जुड़ें।
और मैं शगुन मिश्रा आपको पढ़ाऊंगी संजीवनी बैच में केमिस्ट्री।
और मैं नितिन लेकर आया हूँ भारतीय राज्य व्यवस्था की शानदार क्लासेस। तो आज ही UPSSSC PET Sanjeevani batch से जुड़ने के लिए Exampur ऑफिशियल एप्लीकेशन को डाउनलोड करें और अधिक जानकारी के लिए दिए गए नंबरों पर संपर्क करें।
हेलो स्टूडेंट्स, हम Exampur कलम से क्रांति, मैं प्रीति आपका अपने परिवार Exampur में स्वागत करती हूँ। Good afternoon, very very good afternoon. बज चुके हैं दोपहर के एक और ठीक दोपहर के एक बजे होती है आप लोगों की कंप्यूटर की क्लास। तो जल्दी से सभी स्टूडेंट्स क्लास में आ जाइए, एक बार फटाफट से क्लास को लाइक करके शेयर कर दीजिए, क्योंकि आज थोड़े से अलग अंदाज में, मतलब एक ट्रिक के साथ हम लोग पढ़ने जाएंगे Social Networking Sites। क्लियर? तैयार हो आप सभी लोग? बिल्कुल। Good afternoon, good afternoon, very very good afternoon आप सभी को। ओके, बिल्कुल सभी लोग एक बार जल्दी से भाई क्लास को लाइक करके शेयर करना ताकि और भी स्टूडेंट्स क्लास में लाइव जुड़ सकें। संदीप सिंह जी, सी, अ, सिंटू शर्मा जी, ओके नमस्कार भाई, बिल्कुल। अंकित कुमार जी, आशीष राय, ओके, देशरथ जयपुर, अंकित कुमार, पलक जी और अमेजिंग विकास, टीना नेहरा, उमाकांत, आप पार्टी। देखो टीना जी, वॉइस मिसमैच है मैम, वॉइस मिसमैच हो रही है, ऐसा कुछ है क्या? हम्म, एक बार चेक करना ना। चलो ओके ओके, कोई दिक्कत नहीं। देखो टीना जी, मैं आपको बताती हूँ एक बार ना, रीजनिंग वाली मैडम प्रीति मैडम पार्ट वन है ना, तो वो रीजनिंग वाली क्लास में कल बता देंगे ना। अभी कंप्यूटर चल रही है तो दोनों को मिक्स नहीं करेंगे, ठीक है। चलो शुरू किया जाए फिर क्लास को। बिल्कुल, हेलो जी, हेलो सभी को।
तो देखो, अगर मैं बात करती हूँ एकदम सोशल नेटवर्किंग साइट का, तो क्या होती है सोशल नेटवर्किंग साइट? इसके ऊपर बहुत बड़ी बड़ी गाइडलाइंस भी आई हैं, बहुत बड़ी बड़ी गाइडलाइन आई है, जिसके चक्कर में हो सकता है आने वाले एक दो महीने के बाद हमको बहुत सारी वेबसाइट से हाथ धोना पड़े। मतलब जैसे एक तरफ टिकटॉक बैन हुआ तो बहुत खुशी भी हुई, नहीं, लेकिन अगर और भी वेबसाइट्स बैन हो जाएंगी तो फिर कैसे चलेगा काम, है ना, क्योंकि कुछ बहुत इंपॉर्टेंट भी हो जाती हैं। चलो तो शुरू करते हैं। यहाँ पर बताइए पहले अपने अपने तरीके से कि आपको क्या लगता है, मतलब क्या होती है सोशल नेटवर्किंग साइट्स, बताओ क्या होती है सोशल नेटवर्किंग साइट, बताना जरा यहाँ पर। सोशल नेटवर्किंग साइट किसको कहा जाता है, बताइए। आपके मतलब सोचने से, समझने से, ऐसी किस चीज़ को आप सोशल नेटवर्किंग साइट्स बोलते हो जो हम लोगों के पास अवेलेबल है, जो हम लोग चलाते हैं या आप लोग चलाते हो या सभी लोग चलाते हैं एक दूसरे से बातचीत करने के लिए। काफ़ी साइट्स बैन हो चुकी हैं ऑलरेडी, बिल्कुल बहुत सारी। व्हाट्सएप बैन मत करवाना, अरे मेरे हाथ में नहीं है। Thank you so much Manoj ji, okay good afternoon, good afternoon ma'am, कल बता देना, नो प्रॉब्लम। हाँ बिल्कुल टीना नेहरा जी, मैं कल बता दूंगी ना। कश्मीर में कभी कभी बैन होता है, हाँ देखो बहुत सारी जगहें, जैसे थोड़ा सा अगर मैं बताऊं जहाँ पर थोड़ा टेररिज्म है ना, कश्मीर में होता है ना, वहाँ पे लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं ना, बहुत सारी ऐसी जगहें। अगर मैं बात करूँ दिल्ली की, पता है दिल्ली में <clears throat> जो किसान का चल रहा था, किसान का आंदोलन, उस टाइम पर नेट बिल्कुल बंद हो गया था, स्पीड बिल्कुल ज़ीरो हो गई थी। ऐसा होता है क्योंकि कुछ गलत चीज़ें भी बहुत जल्दी सर्कुलेट होती है, फॉरवर्ड की जाती हैं, जिससे हिंसा और फैल सकती है। इसलिए सरकार क्या करती है, उनको डाउन कर देती है। ये भी मैं आपको एंड में बताऊंगी क्लास के कि कैसे आपका जो नेटवर्क होता है उसको स्लो कर दिया जाता है, कैसे आपके नेटवर्क चलते ही नहीं है, बेशक आपने पाँच सौ पिछहत्तर का रिचार्ज करवा रखा हो, तो सारी चीज़ें धीरे धीरे चलेंगी ना। इंटरनेट बेस्ड जितनी भी साइट्स होती हैं, बिल्कुल ओके सही बता रहे हो आप। और क्या कॉपी पेस्ट, अरे शांति से कोई कॉपी पेस्ट नहीं करेगा। कौन कौन सी बंद होंगी मैम अभी बताएंगे, उसके बारे में ही बात करेंगे। Diksha Chaudhary ji, Dharmendra ji, okay, interaction between user and service, okay. अब देखो यहाँ पर सोशल नेटवर्किंग साइट्स क्या होती है। देखो सोशल का मतलब होता है समाज, नेटवर्किंग का मतलब होता है नेटवर्क, और नेटवर्क का मतलब होता है एक दूसरे से जुड़कर, नेटवर्क का मतलब होता है एक दूसरे से जुड़कर, एक दूसरे से जुड़कर सूचना का आदान प्रदान करना, सूचना का आदान प्रदान करना मतलब शेयरिंग ऑफ इंफॉर्मेशन है ना, सूचना का आदान प्रदान करना, इंफॉर्मेशन को शेयर करना ना, between two and more users. Site का मतलब क्या होता है, वो जगह, मतलब वो प्लेस।
ऐसी जगह जहां पर आप समाज वाले लोगों के साथ मिलकर सूचना का आदान प्रदान कर रहे हो, वो सोशल नेटवर्किंग साइट कहलाती है। देखो, अगर मैं बोलूं कि मैंने अपने आप को एक एप्लीकेशन बनाई और केवल मैं ही चला रही हूं, तो वो सोशल नेटवर्किंग साइट नहीं होगी। सोशल नेटवर्किंग साइट किसे कहते हैं? जहां पर आप सामाजिक तौर से, सामाजिक, देखो मैं अगर आपसे जुड़ी हुई हूँ तो ये एक सोशल मीडियम ही है, है ना, सोशल प्लेटफॉर्म है, तभी आप लोग मुझे सुन पा रहे हो, है ना। जो हमारी, अगर मैं बात करती हूँ पार्लियामेंट जो D D one D D two पर दिखाया जाता है वो बिल्कुल सोशल टेलीकास्ट होता है, सारी चीज़ें ब्रॉडकास्टिंग आपको दिखाई जाती हैं। सोशलिज्म बोला जाता है ना सामाजिक तौर पर, तो वो जगह जहां पर आप एक सामाजिक कटघरे में या सामाजिक तौर पर लोगों से जुड़ते हो और उनको अपनी सूचनाओं का और उनकी सूचनाओं का आदान प्रदान करवाते हो, उस सारी जगहों को सोशल नेटवर्किंग साइट्स बोला जाता है। क्लियर, समझ में आया? अब देखो कैसे, अब हम कैसे माने मैम, थोड़ा सा उदाहरण देके बताओ। बिल्कुल, अब देखो अगर मैं इसके अंदर आपको एक उदाहरण देती हूँ तो सबसे बड़ा उदाहरण, सबसे बड़ा उदाहरण आज के टाइम पर फेसबुक है। सबसे बड़ा उदाहरण आज के टाइम पर क्या है? फेसबुक है। अब फेसबुक कैसे, तो देखो यहाँ पर अगर मैं फेसबुक की बात करती हूँ तो वो बिल्कुल सोशल नेटवर्किंग साइट है। क्यों? आप उस पर पूरे समाज के, समाज का मतलब होता है हर कोई, चाहे वो कोई भी हो, भारत का हो, इजराइल का हो, इराक का हो, ईरान का हो, सऊदी का हो, चाइना का हो, प्राग का हो, जर्मनी का हो, कहीं का भी व्यक्ति हो, आप आराम से उससे बातचीत कर सकते हो। आप अपना डेटा उसको दे सकते हो, उसका डेटा अपने आप ले सकते हो। होता है ना ये सारी चीज़ों का लेन देन। बिल्कुल। फेसबुक क्या है? सोशल नेटवर्किंग साइट है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हम सामाजिक तौर पर, यहाँ पर हम सामाजिक तौर पर सोशली पर्सन से क्या होते हैं, इंटरेक्ट होते हैं। सोशली पर्सन से हम लोग इंटरेक्ट होते हैं, इंटरेक्ट टू ईच अदर, एक दूसरे से बातचीत करते हैं और साथ ही में हम शेयर करते हैं इंफॉर्मेशन को, है ना। हमको कैसे पता चलता भाई, मुझे एक बात बताओ, हमें कैसे पता चलता है कि भाई इसराइल के और फिलिस्तीन की क्या हो गई, यहाँ पर बहुत बड़ा भयंकर युद्ध छिड़ गया है, या वो अपने अपने यहाँ से मतलब मिसाइल फेंक रहे हैं, वो वहाँ से वार कर रहे हैं, वो यहूदी हैं, मुस्लिम, मतलब ऐसे करके बहुत सारी चीज़ें पता चली। कैसे? सोशल नेटवर्किंग साइट से ही पता चली। हमें बाहर के देशों के बारे में पता चलता है, भाई जो बिडेन बन गए प्रेसिडेंट, कैसे पता चला? सोशल नेटवर्किंग साइट से पता चला, क्योंकि हम सामाजिक तौर से जुड़े। ये फेसबुक की बात नहीं कर रही, बहुत सारी ऐसी सोशल नेटवर्किंग साइट है जो हमें समाज के अलग अलग चीज़ों के बारे में बताती है। अब ऐसा तो नहीं कि आपने अपनी फटफटिया या फिर स्कूटी या फिर स्कूटर या फिर कुछ भी उठाया और पूरे पूरे विश्व का चक्कर लगा कर आओगे, देखोगे अच्छा फ्रांस में ये हो रहा है, अच्छा अमेरिका में ये हो रहा है, ऐसा नहीं कर सकते। तो अब ये सारी खबरों का लेन देन आपको मिलता है सोशल नेटवर्किंग साइट पर, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर दूर दराज की खबरें आपको बहुत टाइम पर मिल जाती हैं। होता है ना, उसी को सोशल नेटवर्किंग साइट बोलते हैं। अब हालांकि क्लियर हो गया होगा कि ये होता क्या है, है ना।
अब मेरे को बताना पहली सोशल नेटवर्किंग साइट कौन सी थी? विश्व की पहली सोशल नेटवर्किंग साइट कौन सी थी, बताइए जल्दी से। विश्व की पहली सोशल नेटवर्किंग साइट कौन सी थी, बताना है सभी को आंसर फटाफट से। और किसने ढूंढी थी और कब ढूंढी थी, सारी चीजें बतानी है। बिल्कुल बताना जल्दी से, क्या होगी पहली, विश्व की पहली, ठीक है। ये चीजें तो हमारी चल ही रही हैं। अभी यहाँ पर कहाँ लिखे हम, जगह तो हमें नहीं दिख रही है। चलो उदाहरण समझ लिए ना आप लोगों ने, इसको मैं हटा देती हूँ, यहीं पर लिख देती हूँ, ठीक है, क्योंकि ये तो आपका वो था, उदाहरण था। बताना मुझे विश्व की पहली, विश्व की पहली सोशल नेटवर्किंग साइट व्हाट्सएप थी क्या? नहीं, व्हाट्सएप तो अभी आया है भाई। विश्व की पहली सोशल नेटवर्किंग, बिल्कुल ठीक, 6 डिग्री, वेरी गुड अंकित जी। कबूतर, कबूतर किसकी कबूतर थी भाई, कौन सी हो जाएगी? बिल्कुल सी मैम इतनी, अरे आप मुझसे पहले कर लोगी मैम, इतना पेट्रोल ही नहीं है बाइक में, इसका तो रोना है। नहीं लॉकडाउन लग गया पर पेट्रोल के दाम बढ़ ही रहे हैं, पता नहीं कौन ही चला रहा है गाड़ी इसमें। देखो सोशल नेटवर्किंग साइट की अगर मैं बात करती हूँ, सबसे पहली सोशल नेटवर्किंग साइट 1996 में बनाई गई। अच्छा किसके द्वारा बनाई गई थी, नाम लिखना व्यक्ति का, Andrew Winrick, Andrew Winrick, Andrew, Andrew Winrick के द्वारा, विनरिक, एंड्रयू विनरिक के द्वारा सोशल नेटवर्किंग साइट सबसे पहले बनी थी 6 डिग्री। कब बनी थी? 1996 में। याद करने का सबसे अच्छा तरीका, उन्नीस सौ पिचानवे, नाइनटीन नाइंटी फाइव में भारत के अंदर वीएसएनएल विदेश संचार निगम लिमिटेड क्या लेकर आती है? इंटरनेट लेकर आती है। उसके जस्ट एक साल बाद ही सोशल नेटवर्किंग साइट्स बननी शुरू हो गई। क्लियर है? बिल्कुल ठीक है। और सोशल नेटवर्किंग साइट जो 6 डिग्री बनी थी, इसके अंदर क्या चीजें कर सकते थे? बिल्कुल पिक्चर डाल सकते थे अपने दोस्त से, जो जितने दोस्त कांटेक्ट में थे। देखो इसका काम क्या था 6 डिग्री का, इसका काम क्या था, विश्व की पहली है ये, ठीक है। इसका काम क्या था, आप अपनी पिक्चर्स अपलोड कर सकते थे, अपनी पिक्चर्स अपलोड कर सकते थे, साथ ही आप टेक्स्ट या मैसेजेस कर सकते थे, वो भी कैसे, इंटरनेट से, कोई पैसे चार्ज नहीं करने, इंटरनेट तो आराम से हो जाएगा। तो मैसेज भी कर सकते हैं, टेक्स्ट भी कर सकते हैं और पिक्चर को भी अपलोड कर सकते थे। लेकिन कौन, जो लोग आपके कांटेक्ट में थे केवल उनको, जो लोग केवल आपके कांटेक्ट लिस्ट में थे उनके लिए ये 6 डिग्री नाम की पहली, विश्व की पहली सोशल नेटवर्किंग साइट बनी 1996 में एंड्रॉय विनरिक के द्वारा। क्लियर? आगे चलें, आगे चले, बिल्कुल चाइना के बैन कर चुका है भारत। और अगर मैं पर्टिकुलर एक फिगर के बारे में बताती हूँ तो 267 एप्लीकेशन 2020 में से लेकर अब तक 267 एप्लीकेशन चाइना की भारत कर चुका है बैन। 267 एप्लीकेशंस ऐप हम चाइना के बैन कर चुके हैं। <clears throat> चलो आगे चलते हैं। अब एक एक करके सारी सोशल नेटवर्किंग साइट के बारे में पढ़ेंगे। स्टार्टिंग तो मैंने बताई थी कहाँ से हुई। चलते हैं हम यूट्यूब। यूट्यूब आज के टाइम में सबसे बड़ा, या मैं बोलूँगी सबसे ही बड़ा, खैर सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म यूट्यूब है ना। यूट्यूब कुछ बनाना नहीं आता, यूट्यूब खोलो सीख लो, जाहिर सी बात है। नहीं पढ़ पा रहे थे, लॉकडाउन लग चुका था, ऑफलाइन कोचिंग नहीं चल रही, यूट्यूब खोलो पढ़ाई कर लो। बहुत सारी चीज़ें यूट्यूब सिखाता है। यूट्यूब के अंदर आप देखोगे बहुत बड़े बड़े यूट्यूबर हैं जिनको इसी से इनकम होती है। कुछ लोग अपनी ज़रूरतें पूरा करते हैं, आके पढ़ते हैं, और कुछ लोग इसको एक प्लेटफॉर्म बनाकर यहाँ पर काम कर रहे हैं। यूट्यूब बहुत तरीके से काम करता है। क्लियर है ना दोनों चीज़ें? कोई भी मूवी आती है उसका ट्रेलर एकदम से बहुत जल्दी झटके में पूरे विश्व में फैल जाता है। कैसे? यूट्यूब के जरिए। ट्रेंडिंग पेज भी होता है, तो वो सारी चीज़ें देखेंगे। शुरुआत कब हुई थी यूट्यूब की बताना। आ, शिंटू शर्मा जी, क्लास रोज कितने बजे होती है? रोज क्लास एक बजे होती है, दोपहर एक बजे क्लास बिल्कुल स्टार्ट हो जाती है। मैम क्लास रिकॉर्डेड है क्या? अनिल मौर्य जी हाँ ठीक है, रिकॉर्डेड नहीं है, लाइव चल रही है। बताओ जल्दी से बताओ मुझे यहाँ पर यूट्यूब को कब लॉन्च किया गया? मैम यहाँ लड़ाई हो रही है, लड़ाई क्यों कर रहे हो? इतने छोटे बच्चे हो कि अब मैं लड़ाई सुलझाऊं यहाँ पर पढ़ाने के अलावा। ओके ओके बताइए। फॉर एग्जाम्पल सिक्स डिग्री, बिल्कुल ठीक है, सिक्स डिग्री आपकी पहली थी, याद रखना। बिल्कुल वेरी गुड, नाम नहीं ले सकती, नाम पता नहीं कैसा लिखा हुआ है आपने। अंडर सेक्शन 69 ए के तहत क्या हुआ था, गवर्नमेंट ने चाइना की एप्लीकेशन 267 एप्लीकेशन को बैन किया था ना। चलो बताइए यूट्यूब के बारे में, यूट्यूब को कब लॉन्च किया गया? तो नोट करना है इसको। <clears throat> यूट्यूब को 2005 में लॉन्च किया गया था, मतलब लॉन्चिंग टाइम जो इसका था। यूट्यूब कब आया? 2005, तभी से ऑनलाइन सारी चीजें होनी शुरू हो गई थी। हम ऑनलाइन पढ़ना शुरू कर दिया, खाना बनाना शुरू कर दिया, सब कुछ शुरू कर दिया। और अगर टिपिकल डेट भी पूछ ले, हालांकि डेट नहीं पूछेगा बट अगर पूछ ले तो 14 फरवरी याद रहेगा, डेट तो सबको याद रहेगी नहीं। 14 फरवरी 2005 को क्या होता है, यूट्यूब को लॉन्च किया जाता है, मतलब यूट्यूब का स्टैब्लिश होता है, यूट्यूब शुरू हो जाता है। क्लियर है? और कहां पे किया गया था इसको स्टार्ट? तो बिल्कुल United State California, California United State मतलब अमेरिका, कैलिफोर्निया यूएसए में स्टार्ट किया गया किसको? यूट्यूब को। अच्छा, यूट्यूब को बनाने वाले व्यक्ति का नाम क्या हो जाएगा? तो अगर मैं बात करती हूँ इनके सीईओ का, तो सूजन वॉज़सिस्की, सूजन वॉसिस्की, अजीब अजीब से नाम होते हैं इनके, ठीक है, तो याद रखना इनके नाम को, क्लियर है? बिल्कुल, सूजन वॉजचिस्की, ठीक है, ये नाम हो जाएगा इनका। इन्होंने शुरुआत करी और इन्हीं को बोला जाता है क्या, सीईओ, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिस, जो सारी चीजों को संभालता है ना। इसके बाद अगर हम बात करते हैं यहाँ पर सीईओ के बाद, ये 2004 के डेटा की मैं बात कर रही हूँ, ठीक है। इनके टाइम पे देखो मैं बता रही हूँ पीक पर था, यहाँ पर ये मत लिखना, यहाँ पर लिखना, इनके टाइम पर जो यूट्यूब था वो बिल्कुल पीक पर था। पीक पर मतलब बिल्कुल अपनी ऊंचाइयों पर था। यूट्यूब सब लोगों ने इंस्टॉल कर लिया और ट्रेंडिंग पेज भी इन्हीं के टाइम पर आया। कोई भी चीज़ ट्रेंड करवानी है, कोई भी चीज़ ट्रेंड करवानी ऑल ऑफ द वर्ल्ड, तो ट्रेंडिंग पेज भी इन्हीं के टाइम पर आया। नाम क्या था, मतलब एक तरीके से इन्होंने क्रांति छेड़ दी थी यूट्यूब के टाइम पर। सूजन इनका नाम हो जाता है। फाउंडर की बात करते हैं तो बिल्कुल आंसर आ रहा है यहाँ पर जावेद करीम, स्टीव चैन और हार्ले। जावेद करीम, स्टीव चैन और हार्ले, तीन व्यक्ति क्या हो जाते हैं, इसके फाउंडर हो जाते हैं, इसको ढूँढने वाले, खोजने वाले, ठीक है। लेकिन चलाने वाला कौन व्यक्ति था, सूजन, सूजन नाम है। तो ये पूरी की पूरी हिस्ट्री हो जाती है किसकी, यूट्यूब की। यूट्यूब में ये सारी चीजें याद रखना है आपको। मोस्ट इंपॉर्टेंट अगर मैं बताऊं कौन सी चीज याद होनी चाहिए, 2005 में ये लॉन्च हुआ, अमेरिका में इसको बनाया गया और इसको ढूँढने वाले व्यक्ति तो ये नाम जरूर देगा जावेद करीम, क्योंकि भारतीय मूल के थे। क्लियर? मैम देखना अगर कोई अगर कोई बदतमीजी करे ना तो कर देना भाई, कोई ऐसा कमेंट मत करो जिसकी वजह से फिर आपको यहाँ से हटाना पड़े, ठीक है। चलो, तो ये दोनों चीज़ क्लियर है यूट्यूब के बारे में। अच्छा मुझे एक चीज़ बताना, कोई भी चीज़ यूट्यूब पे ट्रेंड में कैसे आती है? अच्छा ट्रेंडिंग पेज देखा है आपने? अब तो यूट्यूब पे बहुत सारी चीज़ें आने लग गई है, मैं सभी के बारे में बता देती हूँ। यूट्यूब की अगर मैं बात करती हूँ, इसमें क्या क्या चीज़ें आती हैं? यूट्यूब की अगर हम बात करते हैं, इसमें क्या क्या चीज़ें आती हैं, किसके अंदर आती हैं? शॉर्ट्स। यूट्यूब के अंदर और क्या आती हैं? स्टोरीज। यूट्यूब के अंदर आती है ट्रेंडिंग वाला पेज जो ट्रेंड कर जाता है, नंबर वन, नंबर टू। और ये कौन से ऑप्शन के अंदर आता है? एक्सप्लोर।
यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करने के लिए क्या चीज़ें चाहिए होती हैं? तो देखो, अगर आप यूट्यूब पे अपनी वीडियो डालना चाहते हो, पर्टिकुलरली पहले यूट्यूब पे एक चैनल बनाया जाता है, अगर आप उस पर काम करते हो, अगर नॉर्मली पढ़ रहे हो तो आपके पास क्या होनी चाहिए, अगर कमेंट करना हो, जैसे अभी आप लोग कमेंट कर पा रहे हो ना, क्यों कर पा रहे हो? क्योंकि आप सबकी ईमेल आईडी है और उस मेल आईडी से ही आपने यूट्यूब को ओपन कर लिया है, तो बाय डिफॉल्ट आपका वही वाला नाम उठा लेती है। अगर मैं बात करती हूँ शॉर्ट्स के बारे में तो ये एक मिनट से कम वाली वीडियो होती है, एक मिनट से कम वाली वीडियो होती है ना, क्या होती है? एक मिनट से कम वाली वीडियो होती है शॉर्ट्स के अंदर, छोटी छोटी वीडियो, छोटी छोटी वीडियो, छोटी वीडियो में आपको पूरा ज्ञान दे देना केवल एक मिनट की वीडियो के अंदर, ये शॉर्ट्स कहलाता है यूट्यूब के अंदर। स्टोरीज क्या होती हैं? प्रोफाइल पर, प्रोफाइल पर, प्रोफाइल पर किसी वीडियो को लगाना, किसी छोटी प्रोफाइल पर किसी छोटी वीडियो को लगाना, ये 30 सेकंड की होती है। आप अपनी प्रोफाइल पर अगर छोटी सी वीडियो को लगा रहे हो, कोई भी लगाओ, तो वो क्या कहलाती है? वो स्टोरी कहलाती है। एक्सप्लोर, ट्रेंडिंग, ट्रेंडिंग का मतलब क्या होता है? पूरे विश्व में सबसे कम टाइम पर, सबसे कम टाइम पर सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा लोगों के द्वारा, सबसे ज्यादा लोगों के द्वारा देखी गई वीडियो, देखी गई वीडियो, ये ट्रेंडिंग में आ जाती है। कम टाइम में, एक घंटे में लोग, एक मिलियन लोगों ने किसी वीडियो को देख लिया, ट्रेंडिंग में आ जाएगी। वहीं 12 घंटे में 14 मिलियन लोगों ने देखा तो वो ट्रेंडिंग में नहीं आएगी, क्योंकि समय लग गया ज़्यादा। कम समय में ज़्यादा लोगों ने वॉच किया और बने रहे, कम समय में ज़्यादा लोगों ने किसी वीडियो को देखा तो वो ट्रेंड कर जाती है, वो ट्रेंडिंग में आ जाती है। सेम केस होता है ट्विटर के साथ, जब आप हैशटैग को ट्वीट करते हो, कम समय में ज़्यादा लोग ट्वीट कर रहे हैं तो वो भी ट्रेंड पे आ जाता है। तो ये ट्रेंडिंग का एक फिनोमिना होता है। क्लियर है? आगे चलें, चलो। हाँ, फेसबुक पर 20 सेकंड की लगती है, बिल्कुल अंश जी, ये सारी चीज़ें वही हैं जिस चीज़ों पर, ये सारी चीज़ें वही हैं जो जो चीज़ें हम लोग कर चुके हैं ना, ये सारी चीज़ें हमारे इर्द गिर्द की ही होती हैं। क्लियर? चलो आगे देखते हैं हम यहाँ पर। नेक्स्ट यहाँ पर मैं बात करती हूँ, आता है लिंक्डइन। अच्छा, लिंक्डइन के बारे में बताइए कुछ मुझे।
बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला लिंक्डइन था, पता है आपको कितने लोग जुड़े हुए थे, ना ही भारत के बल्कि बाहर के देशों के लोग भी लिंक्डइन से जुड़े हुए थे। क्लियर हो रही है ना चीज़ें? बिल्कुल। पूरा कंप्यूटर की मैराथन कब लोगी ma'am, please tell me. Computer computer, अच्छा कंप्लीट कंप्यूटर। अजीत ओला जी, देखो मैं आपको बताती हूँ कंप्यूटर की मैराथन जब आपके एग्जाम आ जाएंगे, देखो मैं बताऊँ रियलिटी बताती हूँ आपको। देखो मैराथन लेने का फ़ायदा कब होता है, मैराथन तब लेनी चाहिए जब आपका एग्जाम पास हो। मुझे एक बात बताओ, दो घंटे में या तीन घंटे में, तीन या दो घंटे आप लगातार तभी बैठ सकते हो जब सर पे एग्जाम होता है, चाहे मानो या मत मानो, है ना। और मैं क्विक नोट्स बताऊंगी जो आपको तुरंत, जैसे सपोज करो परसों एग्जाम है, मैं आपके दो दिन पहले मैराथन ले लूंगी, आपको वो तीन चार दिन तक हमेशा याद रहेंगी वो चीज़ें, वैसे याद तो बहुत टाइम तक रहेंगी। तो ये मैराथन का तब फायदा होता है। अभी मैराथन लेने में कोई फ़ायदा नहीं है, अभी थोड़ी ना कोई एग्जाम आ रहा है, नहीं। जब एग्जाम पास आएंगे तो डेफिनेटली मैं मैराथन लूँगी। मैंने दिल्ली पुलिस वाले स्टूडेंट्स की भी ली थी, मैंने यूपी जो आपके भी आए थे, यूपी पीसीएल वाले स्टूडेंट्स की मैराथन की गई थी, और राजस्थान वाले स्टूडेंट्स के लिए भी मैराथन की थी, बैंकिंग वालों के लिए भी की थी। तो मैराथन होगी, फिक्र मत करो, लेकिन सही समय आने पर। लिंक्डइन के बारे में बताना है सभी को, देखें किसने बताया यहाँ पर। बिल्कुल मधु शर्मा जी, बिल्कुल हाँ वही चीज़ रियलिटी होती है। दो हज़ार पाँच, बिल्कुल ठीक है सचिन चौहान जी, याद रखना ये सारे डेट्स, भूल मत जाना। लिंक्डइन क्या है सबसे पहले ये बताओ मुझे, लिंक्डइन है क्या? हम्म लिंक्डइन है क्या? देखो अगर मैं बात करती हूँ तो लिंक्डइन पहली बात ये है क्या, ये क्या होती है, क्या चीज़ है, तो यहाँ पर देखेंगे भाई पाँच मई दो हज़ार तीन को, पाँच मई दो हज़ार तीन को एक साइट, Social Networking Site को लॉन्च किया गया, ठीक है। अब वो Social Networking Site अमेरिका के, अमेरिका के किसके लिए था? अमेरिका के रोजगार के लिए स्टार्ट किया गया था। रोजगार मतलब क्या होता है? एम्प्लॉयमेंट। किसके लिए? एम्प्लॉयमेंट के लिए शुरू किया गया। देखो क्या होता है, अब तो खैर बहुत सारे ना, नौकरी डॉट कॉम हो गया, जॉब इन डॉट कॉम हो गया, बहुत सारी आपको ऐसी मिल जाएंगी वेबसाइट्स जहां पर जाकर आप अपनी प्रोफाइल को अपलोड कर दो, आपसे मिलती जुलती कोई जॉब मिलेगी तो आपको आपके कॉन्टैक्ट नंबर पर मैसेज भेज दिया जाता है ना। सेम वैसे ही लिंक्डइन बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हुआ था, अमेरिका की तरफ से इसको बनाया गया था। किसकी तरफ से? तो अमेरिका की तरफ से इसको बनाया गया था, बिल्कुल। और इसको बनाने वाले व्यक्ति कौन थे, या मैं बात करती हूँ यहाँ पर सीईओ की, तो रियान रॉसलांस्की, रियान रॉसलांस्की, लिखना नाम रियान रॉसलांस्की।
ये इसके सीईओ हैं अभी 2020 की अगर मैं बात करती हूँ, अब 2020 से यही है। इन्होंने क्या करा, इन्होंने क्या पहले जब जिसने बनाई थी, जो इसके फाउंडर हैं लिंक्डइन के जो फाउंडर थे रीड होन, बहुत सारे व्यक्ति थे, विलियंट आप हॉफमैन, बस याद रखना, हॉफमैन करके एक व्यक्ति थे, वो फाउंडर थे, उन्होंने ढूंढा था इस लिंक्डइन को। उन्होंने अमेरिका के लोगों के लिए बनाया कि अगर किसी को जॉब चाहिए और कोई वेल एजुकेटेड है, पढ़ा लिखा है, उसने ट्रेनिंग कर रखी है, उसके पास नॉलेज है, तो वो क्या करे, अपनी प्रोफाइल लिंक्डइन वाली वेबसाइट पर जाकर अपलोड कर दे। और जो कंपनियां जिन जिन को लोगों को वैकेंसी देनी है, भर्तियां देनी है, रोजगार निकालना है, वो सारी कंपनियां भी अपने हिसाब से लिंक्डइन पर अपनी प्रोफाइल को अपलोड कर दें। जैसे कोई कंपनी ए है, उसको क्या चाहिए, 20 से 25 साल के बीच में मतलब लोग चाहिए ना, उस 20 से 25 साल के बीच में कोई एम्प्लॉय चाहिए। उसको क्या चाहिए, 20 से 25 साल में कोई आदमी या मतलब कोई भी मिल जाए, मेल फीमेल कोई भी कैंडिडेट मिल जाए। उसके पास क्या होना चाहिए, उसको कंप्यूटर की नॉलेज भी आनी चाहिए, उसने क्या कहते हैं उसे इंजीनियरिंग भी किया हो, समथिंग कुछ ऐसे निकाल के दे दी। अब इस ये वाली जो डिटेल होगी कंपनी की, वो भी लिंक्डइन में आपकी पोस्ट कर दी जाएगी। और जिस व्यक्ति ने, भाई पूरे अमेरिका में किसी ना किसी ने तो किया होगा ना कंप्यूटर और इंजीनियरिंग, तो उसने जिस भी किसी ने कंप्यूटर और इंजीनियरिंग ये करके अपनी पोस्ट डाली है लिंक्डइन पर, लिंक्डइन उन दोनों को मैच करता था, इसको इस बंदे की डिटेल दे देता था और इस व्यक्ति को कंपनी की डिटेल दे देता था। इस वजह से वैकेंसी का या भर्ती का जो मामला था वो सेटल हो जाता था, है ना। फिर धीरे धीरे ये भारत की तरफ भी बढ़ा, फिर इंडिया के अंदर भी ये चीज़ आनी शुरू हो गई, फिर तो हर जगह मोस्टली अब होने लग गया ना। पर इसमें फेक चीज़ें मैं बताऊँ ना, देखो बाहर के देश का तो मुझे पता नहीं, लेकिन अगर मैं बात करती हूँ इंडिया की, तो इंडिया में बहुत सारी चीज़ें फिर फेक भी होने लग गई। नकली नौकरी बताकर कंसल्टेंसी में हज़ार रुपये, सोलह सौ रुपये, दो हज़ार रुपये भी लेने लग गए। अब इसके अंदर जो फ्रॉड हुआ उसके लिए बनाया गया था आपका साइबर क्राइम, और साइबर क्राइम के भी अगर मैं बात करती हूँ तो इसके लिए बनाया गया था आईटी सेल। आईटी सेल होता है पुलिस वालों का एक, जहां पर सारी डिटेल्स निकाली जाती है जो कंप्यूटर के अंदर से गलत होती है। ठीक है, आगे चलते हैं। लिंक्डइन समझ में आ गई। फेसबुक, अभी मैं इसको बारे में बताऊंगी, मतलब बताऊंगी क्या, याद करवाऊंगी, पहले के करके सारी चीजों के बारे में बात करते हैं। अच्छा, आप में से कोई ऐसा है जिसका फेसबुक पर अकाउंट ना हो? बिल्कुल नहीं, हाँ जी, पर वो Social Networking Sites के अंदर भी आती है भाई, वेबसाइट भी तो एक नेटवर्किंग साइट ही तो है, है ना।
ओके, ऐसे कुमार जी बिल्कुल देखते हैं। चलो बताओ फटाफट से यहाँ पर ये बताना मुझे, बिल्कुल ये चीज बतानी है आपको यहाँ पर जल्दी से कि फेसबुक को कौन से ईयर में लॉन्च किया गया। भाई फेसबुक के बारे में सारी चीजें पता होनी चाहिए आपको, मोस्ट इंपॉर्टेंट, और पूछ सकते हैं। वैसे भी सोशल मीडिया पे बहुत सारी चीजें करंट में चल रही हैं, तो बहुत क्वेश्चन हैं जो सोशल मीडिया के अंदर बन सकते हैं, ठीक है। चलिए बताना जरा मुझे जल्दी से, अगर मैं बात करती हूँ किसकी, फेसबुक की, तो इसको कब लॉन्च किया गया था? तो फेसबुक को फरवरी, फेसबुक को फरवरी कब लॉन्च किया गया था? तो यहाँ पर लिखना, फेसबुक को फरवरी 2004 में लॉन्च किया गया। किसके द्वारा? तो मार्क जुकरबर्ग के द्वारा। मार्क जुकरबर्ग के द्वारा यहाँ पर फेसबुक को लॉन्च किया गया था। क्लियर? पूरी टीम थी। कहाँ से कहाँ का ये? तो फेसबुक भी अमेरिका की एक सोशल नेटवर्किंग साइट है, यूएसए की एक सोशल नेटवर्किंग साइट है। क्लियर? बिल्कुल, सीईओ यही हो जाएंगे, मार्क जुकरबर्ग हो जाएंगे। आगे अगर मैं बात करती हूँ फेसबुक के बारे में, तो इसके अंदर आप क्या-क्या काम कर सकते हो? बहुत सभी काम कर सकते हो मोस्टली। तो फेसबुक के अंदर क्या-क्या चीजें हो सकती हैं? तो आप अपनी फोटोज पोस्ट कर सकते हो। एक बार में कितनी फोटो जाएगी वो भी बताना। आप इसके अंदर कोई वीडियो भी भेज सकते हो, ऑडियो भी भेज सकते हो, इमोजीज भी भेज सकते हो। अब तो खैर इमोजीज वाले भी ऑप्शन आ गए हैं। मोस्टली सारी चीजें हो जाती हैं ना। कोई पोस्ट भी डाल सकते हो, पोल भी डाल सकते हो। अच्छा, फ्रेंड्स की लिमिट कितनी होती है ये भी बताना जरा मुझे। अगर मैं बात करती हूँ फ्रेंड्स के बारे में, तो फ्रेंड्स की लिमिट कितनी होती है, कितने लोगों के ग्रुप को आप जोड़ सकते हो फेसबुक पर। और दो चीज बताना इसके अंदर, ये दो क्वेश्चन बन सकते हैं। पहला क्वेश्चन बन जाएगा कि इसकी मिनिमम एज कितनी होती है। खैर मैक्सिमम तो कुछ है ही नहीं। मिनिमम एज, न्यूनतम कितनी आयु होनी चाहिए, न्यूनतम कितनी आयु होनी चाहिए अगर आपको फेसबुक चलाना है तो, और अधिकतम मैक्सिमम कितनी आयु होनी चाहिए। देखो अगर मैं बताती हूँ फ्रेंड के लिए, तो कितने लोगों को आप अपनी फेसबुक आईडी से जोड़ सकते हो, तो 5000। लिमिट कितनी होती है, 5000 लोगों को ही जोड़ा जा सकता है, इसके बाद मुमकिन नहीं है, ठीक है, बिल्कुल। और सेकंड चीज अगर मैं यहाँ पर बताती हूँ, न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए, कम से कम आप 13 साल के हो तो ही आप बना सकते हो। खैर जरूरी नहीं है, छोटे छोटे 6-7 साल के बच्चों के भी होते हैं अकाउंट, नहीं 8 साल के तो होते हैं भाई, ठीक है। तो क्यों? क्योंकि वो चूज कर लेते हैं, अब कंप्यूटर है, कंप्यूटर थोड़ी ना स्कैन कर रहा है, नहीं ये बच्चा तो आठ साल का है, तेरह क्यों लिख रहा है, नहीं कंप्यूटर स्कैन नहीं करता। वहां पर तो लिखा होता है ना मंथ, ईयर और आपका डेट, तो वहां पर चूज करके उसको तेरह साल बना देते हैं। पर जो इसके अंदर कंडीशन दी जाती है कि तेरह साल न्यूनतम होनी चाहिए, क्योंकि थर्टीन टीन एज में बच्चा लग जाता है तो उसमें समझ होती है क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। और अधिकतम कोई एज नहीं होती, अधिकतम कोई भी कितने भी साल का है कोई दिक्कत नहीं, आराम से चलाओ, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, ठीक है, याद रखना बिल्कुल। क्लियर है? नहीं नहीं, सीईओ डेविड वार्नर की अगर मैं बात करती हूँ ना तो ये सीएफओ है, ठीक है। यहाँ पर बच्चे बोल रहे हैं किसके बारे में, डेविड वार्नर के बारे में, भाई नहीं, वो सीएफओ है, ठीक है। डेविड वार्नर क्या है, वो सीएफओ है, उतना पूछता नहीं है। चीफ, देखो मैं बताती हूँ, एक होता है सीएफओ, लिख दो यहीं पर, यहीं पर लिख लो है ना, सीएफओ, इसकी फुल फॉर्म होती है चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर, पैसे देने वाला। भाई एक कौन होता है, एक पैसे देने वाला भी तो होता है। भाई तुम काम करो, मैं लगाऊंगा जितने पैसे लगते हैं। <coughs> चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर की अगर मैं बात करती हूँ सीएफओ की, तो ये डेविड वार्नर है, ये है। अगर मैं चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर की बात करती हूँ सीईओ की, तो वो मार्क जुकरबर्ग है। दोनों में अंतर है, याद रखना। सीएफओ और सीईओ दोनों में अंतर होता है। मार्क जुकरबर्ग काम करते हैं, उन्होंने व्हाट्सएप भी खरीद लिया, नहीं, लेकिन पैसे लगाने वाले, व्हाट्सएप वाले को पैसे देने वाला सीएफओ कहलाएगा, जो पैसे लगा रहा है इस कंपनी में वो डेविड वार्नर है। क्लियर? आगे चलें। हाँ बिल्कुल ठीक है, दोनों चीज समझ में आई ना, बिल्कुल ले सकते हो ट्रिपल सी के लिए भी क्लास, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट। अब आता है व्हाट्सएप। अच्छा व्हाट्सएप के बारे में बताओ जरा मुझे कुछ। व्हाट्सएप कौन से साल आया, सोचो इसने कितनी धूम मचा दी। व्हाट्सएप को कौन से ईयर लॉन्च किया गया था, थोड़ा सा बताना व्हाट्सएप के बारे में। व्हाट्सएप को कौन से ईयर लॉन्च किया गया था, बताना है फटाफट से। बिल्कुल भाई मैसेंजर तो है ही। इसको लॉन्च कब किया गया था व्हाट्सएप की अगर हम बात करते हैं तो बताओ। व्हाट्सएप को खरीदा क्यों, डाउनलोड कर देते हैं, हाँ इतनी नहीं समझती ना बेचारों को, ठीक है। चलो अगर मैं व्हाट्सएप की बात करती हूँ तो इसको कब लेकर आए थे, इसको जनवरी 2009 में लॉन्च किया गया था। जनवरी 2009 में व्हाट्सएप को लॉन्च किया जाता है। किसके द्वारा भाई, कौन थे फाउंडर, अगर मैं बात करूं यहाँ पर, किसके द्वारा इसको लॉन्च किया जाता है, तो ऑथर कौन हो जाएंगे, ब्रियन एक्टन और जॉन कॉम। ब्रियन एक्टन और जॉन कॉम, इन दोनों के द्वारा ये मतलब ये ओरिजिनल ऑथर है, मतलब जिन्होंने शुरुआत की थी, इन दोनों के द्वारा क्या किया गया व्हाट्सएप को, इन दोनों के द्वारा व्हाट्सएप को क्या किया गया था, लॉन्च किया गया था 2009 जनवरी में, ठीक है। जनवरी 2009 में इन दोनों के द्वारा व्हाट्सएप को यहाँ पर लॉन्च किया जाता है। व्हाट्सएप के बारे में मोस्टली ज़्यादातर चीज़ें नहीं पूछेगा, बस ये कि दोनों में चल जाती है, चाहे आपके पास हर एक प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट होती है। प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट शब्द पूछा जाता है व्हाट्सएप के बारे में। प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट का मतलब क्या होता है? प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि ये सभी ऑपरेटिंग सिस्टम पे चल जाता है, चाहे एंड्रॉयड का फ़ोन हो तो भी चला लोगे, चाहे आपके पास आईफोन हो तो भी चला लोगे, सभी के अंदर आप आराम से व्हाट्सएप का इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। एप्पल वाला फ़ोन, क्लियर? बिल्कुल। आ, सोनू दिवाकर जी अभी ये कीजिए। अच्छा मुझे बताओ, जब व्हाट्सएप की वो आई थी, क्या कहते हैं उसे, जब व्हाट्सएप ने अपनी कंडीशन रखी थी, मुझे याद है 8 फरवरी तक के लिए रखा था, नहीं तो फिर डिलीट कर देंगे अकाउंट को। जब इसने अपनी कंडीशन रखी थी तो एक एप्लीकेशन बहुत फेमस हुई थी भाई। व्हाट्सएप ने जब अपनी कंडीशन रखी कि हम क्या करेंगे, हम आपकी सूचनाओं को अपने पास लेंगे और हमारे पास जितनी भी चीज़ें जुड़ी हुई हैं, चाहे यूट्यूब है क्योंकि व्हाट्सएप से लिंक होता है यूट्यूब का भी, चाहे फेसबुक है, चाहे मतलब जो भी चीज़ है, मीडिया प्लेयर है, तो हम उनको सारी आपकी डिटेल्स भेज देंगे। तब जब ये बहुत सारी कंडीशन व्हाट्सएप के द्वारा रखी गई थी ना, तो एक इसकी ऑल्टरनेटिव, ऑल्टरनेटिव का मतलब होता है अगर ये नहीं होगा तो हम किस पर ये काम कर सकते हैं, सेम इसी के जैसा हूबहू। तो इसका ऑल्टरनेटिव मार्केट में आया, उसका नाम था सिग्नल। और आश्चर्य की बात ये थी कि जो सिग्नल था वो भी इन दोनों व्यक्तियों के द्वारा ही बनाया गया था। भाई क्या हुआ था, इन दोनों व्यक्तियों ने 2009 में लॉन्च किया क्या, व्हाट्सएप। अब 2013 में इनको पसंद नहीं आया, वो लोग मान नहीं रहे थे इनका काम, इनके जो सीनियर और आ गए उन्होंने माना ही नहीं इनकी बात, तो इनको लग गया बुरा, इन्होंने कहा मेरी बात मान ही नहीं रहे। फिर यहाँ पर ब्रियर एक्टर ने क्या करा, अपनी जॉब स्विच कर दी, छोड़ दी व्हाट्सएप से। अब आ गए ये, इन्होंने फिर अपनी खुद की एप्लीकेशन लॉन्च कर दी सिग्नल। फिर सिग्नल बहुत ही ज़्यादा किस में आई, सुर्खियों में आ गई। याद रखना अगर सिग्नल के बारे में पूछे तो ये व्हाट्सएप का अल्टरनेटिव है और ये एक मैसेजिंग एप्लीकेशन है। हालांकि कर इस पर सब कुछ सकते हो, वीडियो कॉल भी कर सकते हो, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है। अच्छा व्हाट्सएप की अगर मैं बात करती हूँ, इसके अंदर और कौन-कौन सी चीज़ें आ जाएंगी, तो एक बार में 30 फोटो आप व्हाट्सएप के अंदर भेज सकते हो। एक बार में 30 चित्र व्हाट्सएप में भेजे जा सकते हैं। व्हाट्सएप में जो आप लोग अपना स्टेटस लगाते हो, अगर आप स्टेटस पे कोई वीडियो लगाते हो तो वो 24 घंटे बाद अपने आप बदल जाती है, मतलब हट जाती है। जो भी आप स्टेटस लगाते हैं 24 घंटे बाद वो अपने आप ही हट जाता है।
हर 24 घंटे बाद आपका स्टेटस हट जाएगा अगर लगा रखा है तो। क्लियर? व्हाट्सएप की अगर मैं बात करती हूँ तो इसमें बताना मुझे, अगर आप स्टेटस पे कोई वीडियो लगाते हो तो वो कितने सेकंड की लगती है? अगर आप व्हाट्सएप के स्टेटस पे कोई वीडियो लगाते हो तो वो 30 सेकंड की लगती है। टुकड़े करके लगा सकते हो 30 30 30 30 सेकंड की, पर पूरी एक वीडियो 30 सेकंड की लगेगी। क्लियर है? हाँ, हट जाती लिखा है मैंने। क्लियर? किसमें? व्हाट्सएप के बारे में। अरे देखो मैं आपको बताती हूँ, देखो एक चीज़ बताती हूँ, मैंने 2010 बताया था ना, सुन लो सुन लो सुन लो। यहाँ पर देखो, ये जो 2009 होती है ना, ये इसकी इनिशियल रिलीज है। इनिशियल रिलीज मतलब पहली बार एप्लीकेशन को रिलीज करके चेक किया जाता है कि एप्लीकेशन सही से चल रही है या नहीं चल रही है। जब लगता है कि सब कुछ ठीक ठाक है, फिर लोगों के लिए इस एप्लीकेशन को खोल दिया जाता है। तो लोगों के लिए 2010 में इस एप्लीकेशन को खोला गया था, लेकिन जो सॉफ्टवेयर डेवलपर थे, जो चेक करते कि एप्लीकेशन काम करेगी या नहीं करेगी, इनिशियल लेवल पर इसको 2009 पर खोल दिया गया था। ये इस प्रकार से होती हैं, ठीक है। अरे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अगर ऐसी कोई भी चीज़ होती है तो डेफिनेटली बात है, आप मुझसे पूछोगे, ठीक है। आगे चलें। हाँ, एलन मस्क भाई किस बारे में बता रहे हो? हाँ, 24 घंटे बाद हो जाएगी, बिल्कुल ठीक, ठीक है। हम तो सिग्नल को यूज़ करेंगे नहीं, अब तो खैर कंडीशन हटा दी ना व्हाट्सएप ने। व्हाट्सएप को पता चल गया कि ज़्यादातर यूज़र तो इसके कहाँ से हैं, भारतीय हैं, ज़्यादातर यूज़र तो भारत के हैं। अगर ये हम पर कंडीशन लगा देगा तो भारत वाले लोगों ने तो डिलीट करना शुरू कर दिया था व्हाट्सएप। तो बहुत चीज़ें होती हैं। आपको क्या लगता है ये व्हाट्सएप एप्लीकेशन फ्री की मिल रही है? आपको पता है कैसे चीज़ें चलती हैं? हमें लगता है कि व्हाट्सएप तो फ्री की मिल रही है, हम तो डाउनलोड कर लेते हैं। तो व्हाट्सएप वाली कंपनी हमसे कैसे कमाती है, ये बहुत बड़ा जाल होता है भाई। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं, करते हैं। अब आपके फ़ोन में व्हाट्सएप आ गया, व्हाट्सएप को आप कितने टाइम चला रहे हो, कितना डेटा ये ले जा रही है। तो जिस कंपनी का आपने डेटा लिया है, suppose X Y A Z, A Z कोई कंपनी है, सिम ले रखी है, उसका डेटा आप इस्तेमाल करते हो। जितना डेटा आप इस व्हाट्सएप के एप्लीकेशन में लगाओगे, वो डेटा का जो रेट होता है वो डायरेक्टली व्हाट्सएप की सर्वर के पास जाएगा और यहां से व्हाट्सएप की कमाई होती है। डेटा बेचे जाते हैं। ये डेटा गया व्हाट्सएप की सर्वर के पास, फिर व्हाट्सएप ने उस डेटा को बेच दिया किसी कंपनी को, ए जेड कोई बेच देगा, ये लो अभी अपना ही डेटा ले लो, पैसे कमा लेगा।
आप यूट्यूब देखते हो, यूट्यूब देखने में आप कितना डेटा खर्च करते हो? जितना डेटा आप खर्च करते हो वो डेटा सारा का सारा जाके स्टोर हो जाता है यूट्यूब पे। यूट्यूब वो डेटा इकट्ठा लेकर किसी कंपनी को बेच देती है। बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है, कोई भी चीज़ इसलिए कहते हैं फ्री नहीं होती। बस हमको यूज़ करने पर हम भी तो खर्च कर रहे हैं, हम डेटा खर्च कर रहे हैं, डेटा के हम लोग क्या देते हैं, पेमेंट करते हैं, पैसे देते हैं। चलो ट्विटर की बात करते हैं। ट्विटर के बारे में बताइए जरा मुझे यहाँ पर फटाफट से, ट्विटर के बारे में बताना कब लॉन्च किया गया था ट्विटर को। ओके, बताइए फटाफट से ट्विटर के बारे में यहाँ पर पूरी डिटेल बतानी है। ट्विटर कहाँ का है, कैसा है, बहुत सारी चीज़ें इसके ऊपर हुई क्योंकि कोई भी चीज़ ट्रेंड में आ जाती थी, हैशटैग लगाकर इसमें ट्रेंडिंग ला सकते हैं ना। चलो ट्विटर की बात करती हूँ तो 30 सितंबर 2015 को, थर्टीथ ऑफ सितंबर 2015 को ट्विटर के सीईओ जैक डॉर्सी नाम के व्यक्ति ने क्या किया था, ट्विटर को लॉन्च किया था। क्या किया था, ट्विटर को लॉन्च किया था। ट्विटर को ये लेकर आए। कहाँ की कंपनी है ये, अमेरिका की। ट्विटर कहाँ की एक सोशल नेटवर्किंग साइट है, ये अमेरिका की एक वेबसाइट कह लो या सोशल नेटवर्किंग साइट कह लो। उसमें चिड़िया होती है, बिल्कुल सही। 140 कैरेक्टर एक बार में लिखे जा सकते हैं जब आप ट्वीट करते हो। जैसे फेसबुक पे हम लोग पोस्ट करते हैं ना, तो वही पोस्ट ट्विटर पर ट्वीट कहलाता है। एक ट्वीट करने के लिए 140 अक्षर को ही आप लिख सकते हैं, 140 कैरेक्टर को ही आप नोट कर सकते हो। हम्म, जो लोग वेरीफाइड होते हैं, मतलब बहुत सारे जिनके फॉलोवर हैं, जो लोग वेरीफाई कर दिए गए हैं, ऑथेंटिक वेबसाइट है, बड़े लोग हैं, उनको ट्विटर एक ब्लू टिक देता है। क्या देता है उनको ट्विटर? अच्छा बताना मुझे भी, करंट का क्वेश्चन है, देखते हैं कितना पढ़ रहे हो आप लोग। उनको ट्विटर क्या देता है? उनको ट्विटर एक ब्लू टिक देता है। हालांकि व्हाइट कलर का गोला होगा, ब्लू कलर का टिक होगा, बट ऐसे समझ लो, या फिर कोई दिक्कत नहीं, आप ऐसे ही समझो। देखो उनको क्या मिलता है, उनको मिलता है यहाँ पर, इस ऐसे बना देती हूँ मैं, एक मिनट रुकना। उनको एक ब्लू टिक मिलता है। क्या मिलता है? उनको एक ब्लू टिक मिलता है, ठीक है। ऐसे होगा कुछ समथिंग, यहाँ पर छोटा सा इसको व्हाइट करो और यहाँ पर बना दो इसका छोटा सा ब्लू टिक, ऐसे ब्लू टिक मिल जाता है। अभी हाल ही में एक दो दिन से पहले, एक दो दिन पहले, कल के परसों की बात है, कौन से बड़े नेता या अभिनेता के सामने से ट्विटर वालों ने ब्लू टिक को हटाया? तो हमारी जो प्रकाश जावड़ेकर जो आईटी वाला सेल है, IT communication information technology and communication, तो उन्होंने मेल भेजी ट्विटर को कि ऐसा किया तो किया कैसे। किसका हटाया गया था अभी हाल फिलहाल में ही ब्लू टिक?
बताना जरा जल्दी से, ट्विटर में किसका ब्लूटिक हटाया गया था? तो अभी वेंकैया नायडू का ब्लूटिक हटाया गया था, ठीक है। ये सिर्फ वो करंट से रिलेटेड हो जाएगा आपका। अभी हाल ही में वेंकैया नायडू का ट्विटर का ब्लू टिक हटाया गया था, इससे हड़कंप मच गई थी, पता है। हमारे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कम्युनिकेशन वाले व्यक्तियों ने क्या करा, डायरेक्ट मेल भेजी कि ऐसा किया तो किया कैसे। फिर खैर हालांकि आगे चलकर ये ठीक हुआ है थोड़ा। आगे चले, क्लियर है सारी चीजें ट्विटर के बारे में, ट्वीट के बारे में क्या होती है, कैसे होती है, क्या क्या किया जाता है। बिल्कुल वाइस प्रेसिडेंट का, बिल्कुल ठीक। आज तक नहीं हटाया, नहीं भी हटाया गया था, तो थोड़ा सा करंट का भी पता होना चाहिए ना। आगे चले, बिल्कुल सही आंसर आ रहा है यहाँ पे धर्मेंद्र जी, ओके, नायडू जी, पवन जी, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेहा जी ओके, आप सपना जी लंबी वीडियो किसके अंदर? अच्छा व्हाट्सएप पे कितनी लंबी वीडियो लगा सकते हैं स्टेटस में? ओके सपना जी 30 सेकंड के लगा सकते हैं, केवल 30 सेकंड के, ठीक है। चलो ओके क्लियर है। आगे चले यहाँ पर बिल्कुल एसएससी जीडी के एग्जाम कब तक होंगे? गौरव पंत जी देखो अभी तो कुछ आइडिया नहीं है, बट जैसी होगा तुरंत आपको बता दिया जाएगा। बट जब अभी तक पुख्ता जानकारी नहीं है तो ऐसे ही हम कुछ नहीं बोल सकते, है ना। तो जब हमें पूरा हंड्रेड परसेंट श्योरिटी आयोग की तरफ से निकलेगी NOTIFICATION तो डायरेक्टली आपको भी पता चल जाएगी, ठीक है। चलो इंस्टाग्राम के बारे में बताओ, इंस्टाग्राम कौन कौन चलाता है? इंस्टाग्राम भी बहुत ही पॉपुलर एक नेटवर्किंग साइट बनती जा रही है। बताना जरा इंस्टाग्राम के बारे में बताइए फटाफट से, दो चार और बचे हैं उसको फटाफट करेंगे। नैन्सी जैन जी इतना जल्दी कैसे? जेपी सिंह राठौड़ जोधपुर जी बातें बाद में करना, ठीक है, चुप करवा लेना पूरे जहान को, दुख पूरे जहान में है, ठीक है। तो इसलिए अभी शांत हो जाओ, अभी केवल पढ़ाई करो, पढ़ाई के टाइम केवल पढ़ाई। चलो इंस्टाग्राम को कब लॉन्च किया गया था बताइए जरा सा फटाफट से इंस्टाग्राम के बारे में। इंस्टाग्राम को कब लॉन्च किया गया? तो इंस्टाग्राम को बिल्कुल से बता रहे हो आप लोग, 6 अक्टूबर 2010 में इंस्टाग्राम को लॉन्च किया गया था। कब? तो 6 अक्टूबर, सिक्स्थ ऑफ अक्टूबर 2010 में इंस्टाग्राम को लॉन्च किया गया। इंस्टाग्राम को लॉन्च करने वाली कंपनी फेसबुक है। फेसबुक का ही प्रोडक्ट है इंस्टाग्राम। मतलब देखो फेसबुक ने कितना पैसे दे रहे हैं, कौन? वार्नर जी। तो बस फेसबुक अपना आगे चल रहा है। फेसबुक ने इंस्टाग्राम को क्या किया था, लॉन्च किया था, और फेसबुक के ही अंदर अब क्या आ चुका है, फेसबुक के ही अंदर आ चुका है अब आपका व्हाट्सएप भी। तो बहुत सारी चीजें फेसबुक के अंदर ही चल रही हैं, ठीक है। इंस्टाग्राम की अगर मैं बात करती हूँ, बिल्कुल दो व्यक्तियों के द्वारा, केविन और माइक नेगर। कौन कौन? केविन और माइक नेगर।
नाम के दो व्यक्तियों, ये ओरिजिनल हो जाते हैं, ये ओरिजिनल काम करते थे कहाँ पे, ओरिजिनल ऑथर लिखना, ये काम करते थे फेसबुक में और इन दोनों ने मिलकर इंस्टाग्राम को क्या किया, लॉन्च किया। इंस्टाग्राम को 32 भाषाओं में लॉन्च किया गया है, 32 लैंग्वेजेस में इंस्टाग्राम को लॉन्च किया गया है। इंस्टाग्राम के अंदर भी आप अपनी प्रोफाइल के अंदर स्टोरी लगा सकते हो, इंस्टाग्राम के अंदर भी आप फोटोज को अपलोड कर सकते हो, इंस्टाग्राम के अंदर छोटी-छोटी वीडियो की क्लिप बनाकर आप रील्स बना सकते हो। तो रील शब्द किससे रिलेटेड है? इंस्टाग्राम से रिलेटेड है। ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, बिल्कुल। पर आ, नहीं है मैम पर्सनल स्टेटस पर नहीं है मैम पर्सनल, मतलब क्या बोल रहे हो? एमपी की क्लास में क्यों नहीं ले रही हूँ माया जी? मैं बताऊँ ना, देखो सैटरडे में क्लास नहीं हो पाई थी, सैटरडे में लिटरली मेरी हालत ठीक नहीं थी, मतलब मेरी तबीयत खराब थी। लेकिन आज होगी आपकी एमपी की क्लास, भाई एमपी एग्जाम बाय एग्जामपुर, उसमें थोड़ा और डिटेल में होती हैं चीज़ें, तो वन डे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अकॉर्डिंग पढ़ाती हूँ ना मैं। एमपी एग्जाम बाय एग्जामपुर में मेरी क्लास होगी शाम को पाँच बजे, आज शाम को पाँच बजे क्लास होगी, उसमें मैं आपको आईपी एड्रेस पढ़ाने वाली हूँ इंटरनेट का, class A, class B, class C, class D क्या होता है, कैसे आप निकालते हो होस्ट एड्रेस, साथ ही में सोशल नेटवर्किंग साइट भी इस पर चलेंगी, सारी चीज़ें मैं इस पर करवाने वाली हूँ। तो शाम को पाँच बजे आना, डेढ़ से दो घंटे की क्लास होती है, आराम से पढ़ेंगे ना। ये एमपी एग्जाम बाय एग्जामपुर वाले चैनल पर होगी, इवेंट बन चुका होगा, आप एक बार चेक कर लेना। तो ये हो गया हमारा काम इंस्टाग्राम का। अच्छा, इसके बाद देखते हैं कू, कू के बारे में किसने सुना है? कू, कू के बारे में किसने सुना है? कुकू, हाँ बताओ, सुना है किसी ने आप में से? बिल्कुल, रील्स आती है मैम, चलाते हो, ये सारी चीजें सभी लोग चलाते हैं ना। ये देखो कितना खुश हो गए आप लोग। चलो बताओ जल्दी से मुझे, जो आपकी क्लास, अच्छा जो आपकी क्लास, जो मेरी क्लास नहीं देखने आते वो यही चीजें ज्यादा चलाते हैं। अच्छा आ, किसने बोला ये? पवन कुमार जी, हम तो ये सोचे ही नहीं थे। चलो बताओ, कू के बारे में किसने सुना है? आपको पता है? अगर मैं बात करती हूँ यहाँ पर ट्विटर की, तो ट्विटर क्या है? ट्विटर आपका यूएसए का है, अमेरिका का है। तो इसके लिए भारत ने आत्मनिर्भर एक एप्लीकेशन बनाया, उसको बनाया कू, और कू इंडिया से या इंडिया का एक एप्लीकेशन है, सेम ट्विटर की तरह, सेम ट्विटर की तरह है। हमारी इतनी छोटी सी डुक्की डुई सी क्यूट सी यहाँ पर, यहाँ पर येलो कलर की क्या हो जाती है, एक कू हो जाती है। और यहाँ पर भी सेम ऐसे ट्रेंड होता है, बहुत बड़े बड़े नेता अभिनेता उनका अकाउंट बन चुका है। यहाँ पर भी आप पोस्ट कर सकते हो, सारी चीज़ें सेम वैसी है जैसे हम ट्विटर पर करते हैं, सेम। कब किया गया इसे लॉन्च बताना जरा, कू को कब लॉन्च किया गया है बताना है जल्दी से।
कू को कब लॉन्च किया गया है? तो ये भी प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट होता है और कू को लॉन्च किया गया है अभी मई 2000। अगर मैं बात करती हूँ मई 2021 तक इसके यूजर हो गए हैं 6 मिलियन और 2020 में इसको लॉन्च किया गया है। 2020 में इसको क्या किया गया है? लॉन्च किया गया है। और अभी अगर मैं बात करती हूँ 2021 मई तक तो इसके 6 मिलियन क्या हो गए हैं? यूजर हो गए हैं। 6 मिलियन यूजर्स हो चुके हैं, इतने लोगों ने इसको इंस्टॉल कर लिया। क्लियर? एक OTT शब्द होता है, इसका मतलब क्या होता है? ओवर द टॉप. OTT शब्द होता है, ये बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है, बहुत ज्यादा इस्तेमाल हुआ है जब से ये गाइडलाइंस आनी शुरू हुई है। फुल फॉर्म होती है ओवर द टॉप. ये वो सारी वेबसाइट्स होती हैं जिन वेबसाइट्स पे पचास हजार से ज्यादा यूजर हैं या सब्सक्राइबर हैं। जिन वेबसाइट्स या फिर जिन आ, मतलब एप्लीकेशन पे पचास हजार से ज़्यादा यूज़र है वो OTT website से एप्लीकेशंस के अंदर आती हैं। क्लियर है? चलो बाकी और भी चीज़ें रह जाएंगी वो हम कल पढ़ेंगे। देखो इत्मीनान से पढ़ो, बेशक कम पढ़ो, लेकिन खुले से पढ़ो ताकि आगे कभी भी कोई भी चीज़ गलत ना हो जाए। ठीक है? तो क्लास डेली होती है, डेली क्लास आपकी होती है एक बजे, एक बजे क्लास दोपहर में होती है। और अगर मैं बात करती हूँ एमपी वाली, तो आज एमपी वाली क्लास में आ जाना। जिसको आईपी एड्रेस, होस्ट एड्रेस निकालना देखना है कि होता क्या है अपने कंप्यूटर लैपटॉप में, कैसे आप निकाल सकते हो, तो बिल्कुल एमपी पे क्लास होगी ये पाँच बजे शाम को, पाँच बजे आप लोग मिलना एमपी एग्जाम बाय exampur पे। ठीक है, चलिए तो आज की क्लास को हम लोग यहीं पर एंड करेंगे, सारी चीज़ें पढ़ेंगे धीरे धीरे। ठीक है, आज की क्लास को हम लोग यहाँ पर एंड करते हैं, मिलते हैं कल अपनी टाइम पर एक बजे के लिए। और अगर पढ़ना है इंटरनेट की आगे की चीज़ें तो शाम पाँच बजे एमपी एग्जाम्स बाय exampur पर क्लास को करते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो बिल्कुल लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल कर लीजिएगा। तो मिलते हैं कल, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए, अपना अपने घर वालों का ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।
उत्तर प्रदेश में ग्रुप सी की 40 से पचास हजार वैकेंसीज के लिए UPSSSSC PET का एग्जाम NOTIFICATION जारी हो चुका है। साथियों, आपको न सिर्फ पीईटी की तैयारी करनी है, बल्कि पीईटी को ध्यान में रखकर आपको मुख्य परीक्षा के लिए भी तैयार होना है। इसलिए हम लेकर आए हैं संजीवनी बैच, जिसमें मैं पढ़ाऊंगा हिंदी।
मैं अमर अर्जुन सिन्हा, जहां आप मेरे साथ विश्व एवं भारत की भूगोल के संदर्भ में सभी कंसेप्ट बेस्ड क्लासेस को एंजॉय करेंगे।
हेलो दोस्तों, मैं पुनीत सांगवान आपके लिए लेके आ रहा हूँ मैथ्स की कुछ बेहतरीन क्लासेस, बेहतरीन कॉन्सेप्ट्स के साथ।
आप सभी लोग मेरे साथ इतिहास रचने के लिए इतिहास विषय के साथ जुड़ें।
और मैं शगुन मिश्रा आपको पढ़ाऊंगी संजीवनी बैच में केमिस्ट्री।